हाय फ्रेंड्स, हम कर रहे थे भोजन और उसके स्रोत। कल हमने देखा कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में और आज हम देखेंगे प्रोटीन के बारे में। जो प्रोटीन है ये शब्द सबसे पहले किसने दिया था? बर्जिलियस ने। हम मानव शरीर लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन से निर्मित है। मतलब हमारे शरीर में प्रोटीन की कुल कितनी हिस्सेदारी है? पंद्रह प्रतिशत। प्रोटीन अमीनो अम्ल के बहुलक होते हैं। किसके बहुलक होते हैं? अमीनो अम्ल के। और आवश्यक अमीनो अम्ल कितने प्रकार के होते हैं या कितने आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं? बीस आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं, मुख्य बीस अमीनो अम्ल होते हैं, जिसमें से दस आवश्यक अमीनो अम्ल होंगे और दस अनावश्यक अमीनो अम्ल होंगे। अब देखते हैं कि आवश्यक अमीनो अम्ल कौन से होते हैं। इनका संश्लेषण शरीर में नहीं होता, ये आहार द्वारा ग्रहण किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं उनको हमारा शरीर खुद से नहीं बनाता है, बल्कि भोजन के साथ ग्रहण करते हैं, तभी ये आवश्यक अमीनो अम्ल की श्रेणी में आते हैं। अगर भोजन के साथ इन्हें न लें तो हमारे शरीर में इनकी कमी हो जाती है। और इनका एग्जाम्पल कौन कौन से होंगे? लाइसिन, मिथियोनिन। अब आगे देखते हैं अनावश्यक अमीनो अम्ल कौन से होते हैं। इनका संश्लेषण शरीर में होता है, मतलब हमारा शरीर खुद से बनाता है इनको, तथा इन्हें बाहर से ग्रहण करने की आवश्यकता नहीं होती। इसका मतलब ये हुआ कि जो अनावश्यक अमीनो अम्ल है, अगर हमारे भोजन में उनकी मात्रा नहीं भी है तो भी हमारा शरीर उन्हें खुद से बना लेगा और उसकी कमी नहीं होगी। इसमें हम किसका उदाहरण लेंगे? एलेनिन, आर्जिनिन का। अब आगे देखते हैं कि प्रोटीन की दैनिक आवश्यकता कितनी होती है। सत्तर से सौ ग्राम हमें एक दिन में प्रोटीन की आवश्यकता होती है। और एक ग्राम प्रोटीन से हमें कितनी एनर्जी प्राप्त होती है? पाँच पॉइंट छः पाँच किलो कैलोरी एनर्जी हमें एक ग्राम प्रोटीन से प्राप्त होती है। अब स्रोत देख लेते हैं कि हमें प्रोटीन से किन कौन कौन से स्रोत से प्राप्त होता है या कौन कौन से खाद्य पदार्थों से हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। दाल, दाल का नाम हम बचपन से सुनते हैं, सबसे ज़्यादा प्रोटीन होती है इसमें। फिर उसके बाद में मछली, अंडा, पत्तीदार सब्जियां, दूध, फल, सोयाबीन, मटर, पनीर आदि में प्रोटीन की बहुत ज़्यादा मात्रा प्रेजेंट होती है। अब कुछ आवश्यक प्रोटीन देख लेते हैं जो हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट होते हैं और उनका क्या-क्या कार्य होता है। सबसे पहले हम देखते हैं संरचनात्मक प्रोटीन। नाम से पता चल रहा है संरचनात्मक, मतलब ये प्रोटीन जब हमारे शरीर में प्रेजेंट होते हैं तो किसी चीज़ का निर्माण करते हैं, ये कोशिका एवं ऊतक का निर्माण करती है। अब दूसरा देखते हैं रक्षात्मक प्रोटीन। नाम से पता चल रहा है अभी रक्षा करते हैं, कैसे? प्रतिरक्षी संक्रमण से रक्षा करने में सहायक होते हैं। अब आगे देखते हैं परिवहन प्रोटीन। परिवहन मतलब ट्रांसपोर्ट करना, जैसे कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करती है।
अब आगे देखते हैं संकुचनशील प्रोटीन। संकुचन प्रोटीन ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? ये पेशी संकुचन एवं चलन के लिए उत्तरदायी होते हैं। इसमें हम एग्जाम्पल लेंगे मायोसिन, एक्टिन आदि का। अब क्या होता है कि आगे देखते हैं कुछ प्रोटीन हार्मोन्स में प्रेजेंट होते हैं, उनका क्या कार्य होता है? शरीर की क्रियाओं का नियमन करते हैं ये। और एंजाइम, एंजाइम क्या होता है कि जैव उत्प्रेरक जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में सहायक होते हैं। अब आगे देख लेते हैं कि इनकी कमी से शारीरिक विकास रुक जाता है। अगर हमारे शरीर में प्रोटीन कम, की कमी हो जाती है या फिर किशोरावस्था या बचपन में हमें प्रोटीन की मात्रा पूरी नहीं मिलती तो हमारे शरीर का विकास उतना नहीं हो पाता जितना कि एक नॉर्मल आदमी या इंसान का होता है, और कुपोषण का शिकार हो जाता है वो बच्चे। बच्चों में प्रोटीन की कमी से क्वाशियोकर एवं मेरेस्मस रोग नामक रोग हो जाते हैं। क्वाशियोकर में क्या होता है कि बच्चा दुबला पतला हो जाएगा और उसका पेट आगे की तरफ निकल जाएगा, जिसे हम उसे कुपोषण का शिकार बोलते हैं, वैसे हो जाता। और मेरेस्मस में क्या होता है कि बच्चों की हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। अब आगे देखते हैं प्रोटीन का परीक्षण, मतलब प्रोटीन टेस्ट कैसे होता है। बेसन के घोल में नीला थोथा, बेसन हमें देखा कि चने, चने की दाल भी, इसमें दाल में प्रोटीन होता है या नहीं होता, तो बेसन दाल से ही बनता है, चने से बनता है। के घोल में नीला थोथा व कास्टिक सोडा डालने पर बैंगनी रंग प्राप्त होता है। मतलब नीला थोथा और कास्टिक सोडा से ये अभिक्रिया करके कौन सा रंग देगा? बैंगनी रंग। अगर बैंगनी रंग देता है तो हम जान लेंगे कि इसमें प्रोटीन प्रेजेंट है। अब नेक्स्ट करते हैं हम वसा के बारे में। वसा, वसा अम, वसीय अम्लों एवं ग्लिसरॉल के एस्टर होते हैं। किसके? ग्लिसरॉल के एस्टर होते हैं ये, जो कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से मिलकर बने होते हैं। अब आगे देखते हैं कि वसा से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। अभी सबसे ज्यादा हमारे शरीर को ऊर्जा किससे मिलती है? वसा से। एक ग्राम वसा से कितनी ऊर्जा मिलती है? सैंतीस किलो जूल या नौ किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है हमें। अब ये देखते हैं कि वसा हमें कौन कौन से खाद्य पदार्थों से प्राप्त होती है या फिर वसा के स्रोत कौन कौन से हैं। सरसों, मूंगफली, तिल, नारियल, काजू, अखरोट, दूध, अंडा, मांस, मक्खन आदि से हमें क्या प्राप्त होती है? वसा। और हमने देखा कि तेल घी में हम दैनिक जीवन में यूज करते हैं तो जानते हैं कि इसमें सबसे ज़्यादा वसा होती है, ये हम मानते हैं। वसा का जल अपघटन लाइपेज एंजाइम द्वारा छोटी आंत में होता है। मतलब वसा का कहाँ पर होगा? जल अपघटन लाइपेज एंजाइम द्वारा छोटी आंत में होगा। कुछ विटामिनों के अवशोषण के लिए भी शरीर में वसा का उपस्थित होना आवश्यक है। विटामिनों का अवशोषण के लिए वसा क्या करती है? महत्वपूर्ण रोल अदा करती है।
अब आगे देखते हैं, संतृप्त वसाओं का अधिक सेवन करने से हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया रोग हो सकता है। मतलब जब हम संतृप्त वसाएं ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो हमारे खून में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया नामक रोग हो जाता है। ऊंट के कुब्बड़ में अधिक मात्रा में वसा संचित रहती है, इस कारण ऊंट बहुत दिनों तक बिना खाए रह सकते हैं। ऊंट के कुब्बड़ में क्या होती है? वसा होती है। अब आगे हम देख लेते हैं विटामिन्स के बारे में। विटामिन है, ये नाम सबसे पहले किसने दिया? फूंक ने। ये ऐसे अकार्बनिक भोज्य पदार्थ जिनकी अल्प मात्रा ही हमारे शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए लाभदायक है। अगर मतलब बहुत कम मात्रा हमारे शरीर की वृद्धि और विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। अगर हमारे शरीर में विटामिन की कमी हो जाती है तो हमारा शरीर रोग ग्रहण कर लेता है। इनका संश्लेषण जंतु में नहीं होता, मतलब विटामिन का संश्लेषण जंतु में नहीं होता, ये भोजन के साथ हम ग्रहण करते हैं। अब तक पंद्रह विटामिन की खोज हो चुकी है। कितने विटामिन की? पंद्रह की, जिनमें से छह प्रमुख है। कौन कौन से? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K है। अब विटामिन को आगे दो भागों में बांट दिया गया। कौन कौन से? जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन या फिर जल में अघुलनशील विटामिन। अब जल में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? जैसे विटामिन बी और सी। इसको कैसे याद रखेंगे हम? एक तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और एक विटामिन सी। तो ऐसे याद रखते हैं, जब गर्मियों में हम शकंजी बनाते हैं तो उसमें हमें नींबू की आवश्यकता होती है और नींबू पानी में घुल जाता है और नींबू में कौन सा विटामिन प्रेजेंट होता है? सी। तो ऐसे हम याद रख लेंगे कि विटामिन सी है जो वो पानी में घुल जाता है और विटामिन सी याद रखेंगे तो उसके साथ हम बी को भी याद रख लेंगे। और वसा में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? विटामिन ए, डी, ई, के, मतलब एडेक, ऐसे करके याद रख लेंगे। अब हम देख लेते हैं कि कुछ विटामिन और उनके दूसरा अन्य नाम और उनके क्या प्रभाव होता है अगर हमारे शरीर में इनकी कमी हो जाती है तो। सबसे पहले हम देखते हैं विटामिन ए। विटामिन ए को क्या कहते हैं? रेटिनोल। विटामिन ए की कमी हमारे शरीर में हो जाती है तो हमारे शरीर में रतौंधी, ये आंखों का रोग होता है जिसमें हमें रात को दिखाई नहीं देता और जीरोप्थैल्मिया रोग हो जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं विटामिन डी। विटामिन डी को दूसरे कौन से नाम से जाना जाता है? कैल्सीफेरोल से, और इसकी कमी से ऑस्टियोमलेशिया रोग हो जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं विटामिन ई। विटामिन ई को कौन क्या नाम से जाना जाता है? टोकोफेरोल से। ये जनन अक्षमता की कमी हो जाती है अगर हमारे शरीर में विटामिन ई की कमी हो जाती है तो, और साथ में बुढ़ापा भी जल्दी आता है। हम देखते हैं कई बार जब नारियल की एड आती है, नारियल के तेल की, तो उसमें देखते हैं कि उसमें विटामिन ई पाया जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं विटामिन के। विटामिन के को नेप्थोक्विनोन भी कहते हैं और ये इसकी कमी से थक्का का ना जमना। थक्का का ना जमना क्या होता है कि इसमें खून रुकता नहीं है, लगातार बहता जाता है अगर कभी चोट वगैरह लग जाती है तो। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के बारे में देखते हैं। Vitamin B one, vitamin B one को थायमीन भी बोलते हैं और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। Vitamin B two, B two को राइबोफ्लेविन कहते हैं और इसकी कमी से किलोसिस रोग हो जाता है। Vitamin B three, B three को निकोटिनिक अम्ल कहते हैं और इसकी कमी से प्लेग्रा रोग हो जाता है। अब आगे देखते हैं vitamin B six, B six को पायरिडॉक्सिन कहते हैं और इसकी कमी से चर्म रोग हो जाता है। अब आगे देखते हैं विटामिन बी फाइव, फाइव से याद रखेंगे पेंटाथेनिक अम्ल, पेंटा मतलब फाइव, और इसकी कमी से चर्म रोग हो जाता है। विटामिन बी सेवन या फिर इसको विटामिन एच भी कहते हैं। बी सेवन को क्या कहते हैं? विटामिन एच, और इसे वैसे बायोटिन के नाम से जाना जाता है और इसकी कमी से चर्म रोग हो जाता है। विटामिन नाइन, इसे फोलिक अम्ल कहते हैं और इसकी कमी से एनीमिया हो जाता है। विटामिन नाइन की कमी सबसे ज़्यादा प्रेग्नेंट औरतों में होती है, इसलिए उन्हें जब प्रेगनेंसी होती है तो फोलिक एसिड की टेबलेट दी जाती है औरतों को। विटामिन बी ट्वेल्व, इसको साइनोकोबालामिन कहते हैं और पर्निशियस एनीमिया हो जाता है इसकी कमी से। अब आगे देखते हैं विटामिन, ये विटामिन बी सी नहीं है यहाँ पे, गलत हो गया भाई, विटामिन सी आएगा, ये सीधा डायरेक्ट विटामिन सी है। विटामिन सी जिसे एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं और इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। अब स्रोत देख लेते हैं कि विटामिन हमें कौन-कौन से खाद्य पदार्थों से प्राप्त होता है। ये गेहूं, तेल, सोयाबीन, दूध, मछली का मांस, मक्खन, नींबू, टमाटर, मांस, हरी पत्तियों, अंडे आदि में प्राप्त होता है। और जैसे नींबू, टमाटर जो खट्टे फल होते हैं उनमें विटामिन सी प्राप्त होता है हमें। और कार्य हमने देखा कि विटामिन का कार्य क्या होता है। विटामिन शरीर की नियमित वृद्धि के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, रोग प्रतिरोधक अक्षमता में वृद्धि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Thanks friends, अगर आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपको CTET का पूरा सिलेबस करवाया जाएगा। Thank you.